हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है देर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर सिंग राजावत और आज हम देखने वाले हैं अमारी एक्सेसाइज 1D जो कि आरे सगरदाल के एक्सेसाइज है उसका सब्सक्राइब करने का मतलब क्या होता है इसका मतलब है कि अलग सब्सक्राइब करना है और दोनों का फाइनल रिजल्ट क्या आना चीए सेम आना चीए तो हम उसको वेरिफाइब बोल देंगे कि यह क्या हो गया वेरिफाइब हो गया तो देखो तो लेफेंड साइड और साइड को मैं एक साथ सोल कर रहा हूं तो देखो कैसे सोल करना है अभी हम क्योस्टन नमबर फर वन में देख चुके हैं कि इनको मल्टिप्लाई कैसे किया जाता है तो यहां पर मल्टिप्लाई ही है इसको समझाने से पहले मैं आप लोगों को यह बता देता हूं एक्च्वल म कीजिए आप लोगों का सारा डाउट अच्छे से खुद ही सोल हो जाएगा आप लोगों को लेक्चर देखने की विजगत नहीं पड़ेगी और अगर फिर भी आप लोगों को कोई प्रोब्लम होती है तो आप फिर सोलीशन यहां पर देख सकते हो तो देखो वहां पर हमने इसको सोल करेंगे तो देखो यह कुछ ऐसा दिख रहे है और यह वाला पाट ऐसा दिखे रहे है तो इसका रिजल्ट और इसका रिजल्ट सेम आना चीह तभी तो और को मुट्स प्रोपर्टी क्या होगी है अपर बेलीड हों कि मैं दोने को एक साथ सोल कर नह मैं चाहो तो 3 upon 5 multiply minus 5 upon 9, 3 1 जा 3, 3 3 जा 9, 5 1 जा 5, 5 1 जा 5, उपर 1 और minus 1 बच गया, तो multiply करने पर minus कवरना जाएगा, नीचे 1 और 3 बचा, तो 1 3 जा 3 आएगा, तो यहनी कि left hand side का result कितना आता है, minus 1 upon 3 आएगा, और right hand side को जब solve करेंगे तो क्या आएगा, देखो, minus 5 upon 9, multiply 3 upon, sorry यहाँ पर कुछ गलत लिख दिया है मैंने, यहाँ 5 आएगा, ठीके, तो यहाँ कितना है, 5, 5 बचा 5, 3 बचा 3, 3 3 जा 9, तो उपर क्या होगा, minus minus, मतलब plus minus हो जाएगा, और 1 को बचे multiply करेंगे तो 1 आएगा, और यहाँ क्या होगा, 3 बंजा, 3 आगया, तो दोनों का result same आ रहा है, left hand side and right hand side equal आगई, तो हम बोल देंगे, hence verified, हमने क्या कर दिया इसको, verify कर दिया, I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आगई होगी, सेम ऐसे ही करना है, तो मैं एक साथ करना हूँ दोनों को, ठीक है, left hand side और right hand side को, देखो, कुछ उपर नीचे कुछ भी subtract नहीं हो, multiply नहीं हो रहा है, या divide नहीं हो रहा है, ये, ये, ये और ये, सब ऐसे ही रहेंगे, तो इन दोनों को multiply कर लो, तो इसको इससे करेंगे, तो कितना आएगा, minus 104 आएगा, और 9, 7 जा, 63 आजाएगा, ऐसे यहां करेंगे, तो ये plus, minus, minus का आएगा, 13 को 8 से multiply करोगे, 104 आएगा, फिर इसको इससे multiply करोगे, 63 आएगा, दोनों में left hand side और right hand side यहां भी क्या आ रही है, बराबर ही निकल क्या आ रही है, अगले question को देखते हैं, तो देखो, 12 बन जा 12, 12 थरी जा 36, इधा 12 बन जा 12, 12 थरी जा 36, उपर देखो, minus 1 और 7, minus, plus, minus, और 17 जा 7, plus, minus, 5 को 300 multiply करेंगे, 15, और minus से minus भी कर जाएगा, 7 upon 15 आएगा, फिर इतर क्या होगा देखो, 7 minus 1 को multiply करेंगे, minus 7, minus 3 और 5 को 3, 5 जा 15, और minus, plus, minus का 15 आएगा, यहां minus, minus, cancel हो जाएगे, तो क्या आएगा, 7 upon 15, तो यहनि जो दोनों का result यहां भी देखो, left hand side और right hand side क्या आ रही है, I hope आप लोगों को यह भी अच्छे से समझ में आ गया होगा, अब देखो, यहां नीचे 1 लगा लो पहले दोनों के, यहां क्या होगा, 4 से 2 time होगा, यह 4 से 3 time होगा, अब आगे कुछ भी divide नहीं हो रहा है, 4 से 2 time, 4 से 3 time, तो उपर minus, minus तो plus हो जाएगा, और 13 को 2 से करेंगे तो 26 आएगा, नीचे 1 3 जा, 3 आग이ा, उपर देखो, minus 13 को 2 से करेंगे तो 26 आएगा, यह भी minus का, यह भी minus का, इसले plus का आएगा, और 3 को 1 से करेंगे तो 3 आएगा, तो यहां भी देखो, left hand side और right hand side क्या आ रही है, बरावर आ रही है, तो हम बोल सकते हैं, last में हमने verify कर दिया, I hope आप लोगों को यह 4 question समझ में आ गए होंगे, इनको भी अच्छे से note कर लीजिए, next right में हम लोग question 3 को देखते हैं, अब हम question number 3 का solution देखते है, question number 3 क्या है, verify each of the following, similar question है, वैसे ही, जैसे पिसले question में verify किया था, वैसे यहां भी verify करना है, मतलब left hand side को solve करना है, right hand side को solve करना है, और दोनों side क्या आनी चाहिए, same आनी चाहिए, तो हमारा result क्या हो जाएगा, verify हो जाएगा, लेकिन इसको आगे बढ़ने से पहले हम पहले तो यह वेखते हैं कि कौन सी property, actual में, मतलब यहां पे use किया जा रहा है, कौन सी property का, तो देख जाएगा, वो same ही आयागा, इस property को बोला जाता था, associative property for multiplication, यानी कि multiplication क्या होते है, associative होते है, किसके लिए, rational numbers के लिए, I hope आप लोगों को यह property का meaning समझ में आ गया होगा, अगर आप लोगों को कोई problem है, कि बाई, property कौन सी है, तो आप concept videos को जा के देखिए, उसके बाद में इनको देखना सुरू किची, तो देखिए, तो हमें क्या करना है, मैं दोनों को combined ली एक साथ ही solve कर रहा हूँ, आप लोग पहले left hand side को अलग solve कर सकते हो, right hand side को अलग solve कर सकते हो, paper में इसी तरीके से करना पड़ेगा, और फिर last में क्या करना पड़ेगा, तुमारा क्या तो हम दोनों को last में लिख दोगे, कि left hand side बराब right hand side है, तो hence verified, तो देखो, तो सबसे पहले मैं दोनों को एक साथ solve कर रहा हूँ, तो इस वाले पाट को solve करना है, तो यह वाला पाट तो ऐसे कैसे आजाएगा, यहाँ आप 5 upon 7 ऐसे कैसे आजाएगा, ब्रेकेट को solve करना है, क्या result आता है, को हम लिख देंगे, तो देखो, कुछ उपर नीचे divide हो रहा है कि, कुछ भी divide नहीं हो रहा है कि, ना तो इससे होता है, ना इससे, 12, ना इससे होता है, ना इससे, तो हम simply क्या करेंगे, दोनों को multiply करेंगे, तो 12, 5 जा कितना होगा, 60 हो जाएगा, और नीचे 13, 7 जा कितना हो जाएगा, 91 हो जाएगा, I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आगई होगी, फिर हम इधर क्या करेंगे, इन दोनों को multiply करेंगे, तो देखो कुछ divide हो रहा है क्या, यह 6 से 2 टाइम और यह 6 से 3 टाइम डिवाइड हो गया, देखो, तो उपर तो कितना बच 7, 7, 2 जा 14 हो जाएगा, और नीचे कितना हो जाएगा, 13, 3 जा 39, I hope यह चीज आप लोगों को यहां पर समझ में आगई हो कि अगली स्टेप में इनको फिर सोल करने है, तो देखो, यह 6 से 3 टाइम होगा, यह 6 से 10 टाइम डिवाइड हो गया, यह 7 बन जा 7 और 7, 13 जा 91 हो गय देखो, 7 बन जा 7, 7 टूजा 14 हो गया, अब उपर 5 टूजा 10 बचा और नीचे कितना बचा, 1 मुल्टिप्लाइग, 39 यह नि, 39 बचा, तो देखो, क्या दोनों लेफ्ट हंड साइड और राइट हंड साइड को सोल करने पे, सेम ही रिजल्ट निकल का रहा है, मतलब हमने वेर सेम से केस्टन को देखते हैं, तो देखो, सबते हैं सको करेंगे, मैनस 13 इसमारी यह निकलते हैं, फिर यहां बरेकित का रिचल पार को ऐसे किसरे मोट लेते हैं, तो देखो, 5 बंजा 5, 5, 7 बन सा 35, 12 बन सा 12, 12 बनaş 3 बना माइनस 13 और 1 यानी माइनस का 13 बचा और नीचे 2 5 जा 10 बचा I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई हो कि मैं left hand side को इधर solve कर रहा हूं right hand side को इधर एक साथ ही commandly solve कर रहा हूं तो अब देखो फिर आगे solve करेंगे तो कुछ हो रहा है कि multiply बगेरा तो देखो इधर तो कुछ भी नहीं हो रहा तो simple multiply करना पड़ेगा minus minus plus हो जाएगा 13 7 जा 91 और 24 को 3 से करेंगे तो 72 तो इधर तो result कितना आएगा 91 upon 72 अब इधर देखो क्या होगा देखो यहाँ एक गलती कर दिया हमने यह minus 13 और यह minus का 1 आया था इसलिए क्या आएगा plus का 13 आएगा देखो divide हो रहा है तो कुछ यहाँ पे देखो 2 time divide हो गया 5 से और यह 7 time divide हो गया 5 से तो 37 जा 91 होगा और इधर 36 जा 72 आएगा तो देखो यहाँ भी left hand side और right hand side दोनों क्या आगी बराबर आगी I hope आप लोगों को यह भी अच्छे से समझ बे आगया होगा अब इसको solve करते हैं तो देखो पहले इधर वाले को तो पहले तो यह देखो 21 upon minus 4 तो ऐसे कैसे चलेगा इसका result जो भी आएगा वो यहाँ लिख देंगे minus 9 upon 5 ऐसे कैसे चलेगा और इसका जो भी result आएगा वो इसको इस bracket बे देख देंगे तो देखो 5 upon 5 5 2 जा 10 3 upon 3 3 3 3 जा 9 minus 3 और minus 2 को multiply करेंगे तो minus plus का 6 हो जाएगा और 1 को 1 से करेंगे तो नीचे बना जाएगा फिर यहाँ देखो minus 9 upon 5 ऐसे कैसे चल रहा है 3 upon 3 3 7 जा 21 देखो 2 2 जा 4 और 2 5 जा 10 तो उपर बचा minus 5 और 7 यानि minus का 35 नीचे कितना बचा 1 और minus 2 यानि minus का 2 I hope यह चीज आप लोगों को अच्छे से समझ में आरे होगी अब देखो यहाँ पर minus माइनस भी कटिके है तो इधर तो देखो 6 multiplied 21 अब आगे देखो solve करेंगे इसको 6 upon 1 multiply 21 upon minus 4 है और इधर minus 9 upon 5 multiply 35 upon 2 है अब इसको फिर से solve करना है तो अगर divide वगेरा हो रहा है तो देखो यह 2 time हो गया 2 से होगी है 3 time हो गया तो उपर 21 upon 3 कितना बच बना 63 और नीचे 1 minus 2 कितना हो गया minus का 2 बन जाएगा अब यहां कितना होगा 5 1 जा 5 5 7 जा कितना बनेगा 5 7 जा 35 होता है तो अब इसको multiply करेंगे minus plus minus 9 7 जा 63 नीचे 1 2 जा 2 अब ध्यान रखना है यह नीचे हो या minus उपर हो यह मैं आप लोगों को एक concept अब अल्रेडी पढ़ा चुका हूं कही बार कि अगर minus P upon Q हो या फिर Q upon P upon minus Q हो यह दोनों equal ही होते हैं तीक है बोथ हार सेम तो यहां पर दोनों को आप चाहो तो दोनों को उपर इसको minus को उपर ले जा सकते हो और इधर क्या लिख सकते हो दोनों तो यहां भी देखो left hand side और right hand side क्या आगई बराबर आगई I hope आप लोगों को यह भी अच्छे से समझ में आगया होगा इसे भी आप note कर लीजे इसे के साथ हमारा आज का lecture खतम होता है I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए next lecture में हम आगे के 2 questions को सोल करेंगे तब तक के लिए thank you